नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे कोरोना वैक्सीन को लेकर। कोरोना वायरस की दूसरी लहर ने पूरे देश में सबसे ज़्यादा तबाही मचाई है। दूसरी लहर से देश के ज़्यादातर राज्य प्रभावित हुए हैं। ऐसे में अब पूरे देश में वैक्सीनेशन लगाने की प्रक्रिया तेज हो गई है। पूरे देश में सबसे पहले 60 वर्ष के लोगों को वैक्सीन लगाई गई। इसके बाद 45 साल के ऊपर के लोगों को वैक्सीन लगाई गई। साथ ही उन लोगों को भी वैक्सीन लगाई गई जो गंभीर रूप से बीमार हैं। इसके बाद अब पूरे देश में युवाओं को वैक्सीन लगाने की प्रक्रिया शुरू हो गई है, जिसमें अठारह साल से ऊपर के लोगों को वैक्सीन की प्रक्रिया में शामिल किया गया है। आपको बता दें कि पूरे देश में सबसे ज्यादा आबादी इसी आयु वर्ग के लोगों की है। ऐसे में अब देश में लोगों को मनचाही वैक्सीन लगाने का विकल्प मिलेगा। इसके लिए अब Kovin portal पर बदलाव किए गए हैं। इसी कड़ी में अब Kovin का टीकाकरण के लिए पंजीकरण कराने से पूर्व यह भी देखा जा सकेगा कि किस टीकाकरण केंद्र पर कौन सा टीका लग रहा है। इसके साथ ही उम्र के हिसाब से टीकाकरण केंद्रों को खोजने की भी सुविधा प्रदान की गई है, क्योंकि सभी केंद्रों पर सभी उम्र के लोगों को टीके नहीं लगते हैं। 45 साल से अधिक उम्र के लोगों को टीकाकरण से पूर्व पंजीकरण की सलाह दी जाती है, जबकि 18 से 44 वर्ष के लिए ऑनलाइन पंजीकरण कराना अनिवार्य है। Kovin पर पंजीकरण कराने के बाद टीकाकरण केंद्र के चयन की भी सुविधा दी गई है। इस दौरान portal पर यह भी प्रदर्शित किया जा रहा है कि किस केंद्र पर covishield लग रही है और कहां पर covaxin. इससे लोगों को टीके का चयन करने की सुविधा मिलने लगी है। पहले सरकार ने कहा था कि लोगों को टीके के चयन की सुविधा नहीं दी जा सकती है, लेकिन अब इसमें बदलाव किया गया है। सरकारी सूत्रों ने बताया कि यह बदलाव इसलिए भी जरूरी हो गया था क्योंकि जिन लोगों को दूसरी डोज लेनी है उन्हें यह पता रहे कि किस केंद्र पर कौन सा टीका लग रहा है। दरअसल covaxine की आपूर्ति कम है तथा बहुत कम केंद्रों पर इसकी उपलब्धता है। दूसरे एक डेढ़ महीने पहले जिन केंद्रों पर किसी व्यक्ति ने covaxine लगाई है, यह जरूरी नहीं कि आगे भी उस केंद्र पर वही टीका उपलब्ध हो। फिर कोई भी व्यक्ति किसी भी केंद्र पर टीका लगा सकता है। इसलिए Kovin पर यह जानकारी दी जा रही है कि किस केंद्र पर कौन सा टीका लगाया जा रहा है। इससे दूसरी खुराक लेने वालों को भी सहूलियत होगी। इसी प्रकार आयु के हिसाब से टीकाकरण केंद्र सर्च करने की भी सुविधा दी गई है। 45 से अधिक आयु के लोगों को जिन केंद्र पर टीका लग रहा है उसमें जरूरी नहीं कि 45 वर्ष से कम लोगों को भी लगता हो, इसीलिए उम्र के हिसाब से सर्च करने की भी सुविधा Kovin portal पर दी गई है। 45 से कम उम्र के लोगों के लिए ज्यादातर राज्यों ने अलग टीका केंद्र बनाए हैं। ऐसे में उन आयु वर्ग के लोगों को Kovin पर अपना टीकाकरण केंद्र सर्च करने की भी सहूलियत होगी। इसी प्रकार पिन कोड और जिले के आधार पर भी टीका केंद्र खोजने की सुविधा portal पर दी गई है। portal पर यह भी सुविधा दी गई है कि 45 साल से अधिक उम्र के लोग बिना किसी केंद्र के चयन के भी पंजीकरण करा सकते हैं। पंजीकरण पूरा कराने के बाद उनका 4 अंकों का विशेष सुरक्षा कोड आ जाता है, जिसे नोट कर लें या फिर वो उसे सेव करके टीकाकरण केंद्र पर जा सकते हैं और फ़ोन नंबर और विशेष कोड बताकर वो टीका लगवा भी सकते हैं। ऐसे में उनकी किसी भी टीका केंद्र पर इंतजार करने की बाध्यता नहीं रहेगी। बता दें कि हाल में Kovin पर चार अंकों का विशेष सुरक्षा कोड शुरू किया गया है। जब टीका लगने वाला यह कोड बताता है और उसे portal में दर्ज किया जाता है, तभी माना जाएगा कि टीकाकरण हो गया। इसके बाद ही टीके का प्रमाण पत्र उत्पन्न होता है, यानी कि उसके बाद ही टीके का प्रमाण पत्र जो है उस व्यक्ति को मिल जाता है कि आपने कौन सी कंपनी का टीका लगवाया है, किस डेट में लगवाया है और टीका लगाने वाले व्यक्ति का भी नाम उसमें सामने आ जाता है। तो ये थी Kovin portal को लेकर जानकारी, जिसमें कि ये बताया गया कि कैसे कैसे हम और कौन सी वैक्सीन जो है हम कहाँ पे ले सकते हैं, Kovin portal में किस किस तरह के नए बदलाव किए गए हैं। कोविड को लेकर और vaccination को लेकर और भी खबरों के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।